तो दोस्तों, आज मैं आ गई हूँ एक बेहद ही लजीज टेस्टी lunch box recipe के साथ। यह recipe बिना तामझाम के बनती है, मिनटों में बनके तैयार हो जाती है। तो देर किस बात की, चलिए इस recipe को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज लेके आ गई हूँ एक चटपटा सा नाश्ता। मेरी ये recipe आपको pasand aaye तो वीडियो को लाइक करें, share करें, चैनल को subscribe करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। तो यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है एक कप besan। Besan आप मोटा या पतला जो भी आपके पास है ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने हाफ कप से थोड़ा सा कम यानी थ्री टेबल स्पून मैंने chawal ka aata ले लिया है। इससे नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा लगभग एक कप ही ग्रेट किया हुआ कद्दू ले लिया है, यानी लौकी ले लिया है। उसके बाद दो बड़े साइज की बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे। उसके बाद डालेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। इसके बाद चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ। दोस्तों ये नाश्ता बहुत ही चटपटा बनता है। यहाँ पे बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च स्किप कर सकते हैं। उसके बाद डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसके बाद हम डालेंगे वन टेबल स्पून दही। दही बहुत ज़्यादा खट्टी मत लीजिएगा, बस हल्की खट्टी दही रहेगी तो नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनेगा। दही डालने के बाद मैं डाल दूंगी नमक। तो दोस्तों ये नाश्ता झटपट बनता है और बनाना भी आसान है। थोड़ा सा हल्दी डालेंगे ताकि नाश्ते का कलर अच्छा आए। तो यहाँ पे सारी चीज़ें देखिए इस तरीके से मैंने इसमें ऐड कर दी हैं। उसके बाद मैं थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ। इस नाश्ते को चटपटा बनाने के लिए ये सारी चीज़ें थोड़ा थोड़ा सा करके डालेंगे तो ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनेगा। थोड़ा सा मैं गरम मसाला भी डाल दी हूँ और सारी चीज़ों को अच्छे से इस तरीके से हाथों से मिलाएंगे। यहाँ पे पानी मत डालिएगा, जब पानी की ज़रूरत होगी तो हम पानी का यूज़ करेंगे, क्योंकि जो दही है और जो लौकी है इन सारी चीज़ों में पानी होता है और ये जो हमारा बैटर है वो उससे अच्छे से बनके तैयार हो जाता है। यहाँ पे देखिए इस तरीके से अच्छे से आप इसे मिला लीजिए हाथों से धीरे धीरे। ये देखिए इस तरीके से सारे बैटर को कर देंगे हम तैयार। इस तरीके से अच्छे से मिक्स करके जैसे आटा लगाते हैं उसी तरीके से लगा के हमने तैयार कर दिया है। उससे हल्का सा गीला रखिएगा, हाथों पे थोड़ा पानी या तेल लगा लीजिएगा और ये देखिए थोड़ा थोड़ा लीजिएगा। आपको नाश्ता जैसा बनाना हो, थोड़ा बड़ा या थोड़ा छोटा, उस तरीके से ले लीजिएगा और इसे गोल करके चपटा कर लेंगे। यहाँ पे आपका जो बैटर है अगर गीला हो जाता है तो आप उसमें थोड़ा सा besan मिला सकते हैं और बहुत ज़्यादा सूख जाता है तो हल्का सा पानी का छींटा लगा के इसे अच्छे से तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए इस तरीके की टिक्की बना रही हूँ मैं। आप टिक्की की जगह पे अलग शेप में भी कोई नाश्ते को बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे एक एक उठाते जाऊंगी और इस तरीके से नाश्ते को बनाते जाऊंगी। आप इस नाश्ते को लंच बॉक्स में दे सकते हैं, बच्चों के लिए शाम को बना सकते हैं। हेल्दी होने के साथ साथ ये नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है। तो ये देखिए इस तरीके से हम अच्छे से बनाएंगे। ये देखिए तो सेम प्रोसेस है दोस्तों, यहाँ पे सारा जो नाश्ता है ना इस तरीके से बना के कर लिया है तैयार। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने रखा है फ्राइंग पैन और इसमें डालेंगे ऑयल। यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑयल डालने की आपको ज़रूरत नहीं है। टू टेबल स्पून ऑयल हमने डाला है और ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा उसमें इस नाश्ते को डाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपका फ्राइंग पैन बड़ा है तो नाश्ता सारा एक ही बार में सिक के तैयार हो जाएगा। फ्राइंग पैन छोटा है तो थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा, यानी दो चार ऐसे करके डालिएगा। और यहाँ पे देखिए इस तरीके से नाश्ते को हम डाल देंगे एक एक करके। ये देखिए। और दोस्तों जैसे ही ये नाश्ता एक साइड से पक जाएगा तो हम इस तरीके से इसे पलट लेंगे। ये देखिए तुरंत मत पलटिएगा नहीं तो ये टूट जाएगा। और इसमें chawal ka aata डला है तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है दोस्तों, बनने के बाद बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाता है। और ये देखिए अलट पलट के दोनों साइडों से हम इस नाश्ते को अच्छे से सेकेंगे, जैसा आप वीडियो में देख पा रहे हैं। इस तरीके से अच्छे से अलट पलट के सेकने के बाद और फिर इस नाश्ते को हम निकाल लेंगे। आप देख पा रहे होंगे क्योंकि मैंने chawal ka aata लिया है और besan भी है, दोनों चीज़ें कच्ची हैं, तो थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पे देर तक इस नाश्ते को सेकिएगा और सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएंगी और नाश्ते का कलर बहुत प्यारा आएगा। तो ये देखिए यहाँ पे हमने सारे नाश्ते को बहुत अच्छे से अलट पलट के फ्राई कर लिया है। आप देख पा रहे होंगे नाश्ता देखने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लग रहा है। तो अब देखिए इस तरीके से नाश्ते को निकाल लेंगे और गर्मा-गर्म नाश्ता हम इसी तरीके से टोमेटो केचप या धनिए की चटनी के साथ सर्व करेंगे। मेरी ये recipe आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा और मेरी recipe आपको ज़रा सी भी पसंद आए तो वीडियो को दोस्तों लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को subscribe कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो अब फटाफट इसे लंच बॉक्स के लिए बना लीजिएगा, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। मिलते हैं एक नए दिन और एक नई recipe के साथ। बाय बाय दोस्तों।